हेलो किड्स, आज हम पढ़ेंगे आर्टिकल्स। आर्टिकल्स थ्री टाइप्स के होते हैं, a, an and the. But articles पढ़ने से पहले हमको वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स का पता होना बहुत जरूरी है। तो चलो शुरू करते हैं। किड्स, हमारी इंग्लिश अल्फाबेट फैमिली में 26 लेटर्स हैं, जिनमें से 5 letters A, E, I, O and U, इनको बोलते हैं वॉवल्स। और बाकी जितने भी लेटर्स बच गए उनको बोलेंगे कॉन्सोनेंट्स। किड्स, अब जब हमें वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स पता चल गए हैं तो अब हम जानेंगे आर्टिकल ब्रदर्स को, जो कि है ए, एन एंड द। तीनों के तीनों भाई नाउन्स की ओर इशारा करते हैं, यानी नाउन्स के पहले लगाए जाते हैं। जो जुड़वा भाई है ए एंड एन, ये दोनों सिंगुलर नाउन को पॉइंट करते हैं और इनमें से जो बड़ा भाई दा है वो सिंगुलर एंड प्लूरल दोनों नाउन की ओर इशारा करता है। आर्टिकल ए एंड एन आमतौर पर one person, one place, one animal and one thing के साथ देखे जाते हैं। वैसे तो दोनों जुड़वा हैं, पर दोनों की अलग-अलग हॉबीज हैं। आर्टिकल ए ऐसे नाउन के साथ देखा जाता है जो कॉन्सोनेंट से शुरू हो। For example, a bus, a cow, a girl, a zoo. Article an को ऐसे नाउन्स को सुनना पसंद है जो वोवल के साउंड से शुरू हो। For example, an umbrella, an octopus, an ink bottle, an elephant. चलो अब कुछ ऐसे सेंटेंसेस देखते हैं जिनमें ये तीनों आर्टिकल ब्रदर्स एक साथ दिखें। That is a stall. There is an umbrella on the stall. ये देखकर हम कह सकते हैं कि article a and an singular noun के साथ यूज होते हैं। आर्टिकल द जब नाउन को किसी सेंटेंस में दूसरी बार बताया जाता है तब यूज होता है, इसीलिए इस सेंटेंस में द स्टॉल होगा।
Let's review. An use होगा ए ई आई ओ यू से पहले जो वोवल्स हैं। एप्पल एप्पल शुरू होता है ए से। A is a vowel so an apple. Elephant जो कि शुरू होता है ई से। E is a vowel so an elephant. Ice cream ice cream शुरू होता है आई से and I is a vowel so an ice cream. Orange orange शुरू होता है ओ से। O is a vowel so an orange. Umbrella umbrella शुरू होता है यू से। U is a vowel so an umbrella. A use होगा कॉन्सोनेंट्स के आगे। ए ई आई ओ यू को छोड़कर बाकी जितने भी लेटर्स हैं वो सब कॉन्सोनेंट्स हैं। स्टार जो कि शुरू होता है एस से। S is a consonant so a star. Book जो कि शुरू होता है बी से। B is a consonant so a book. Child जो कि शुरू होता है सी से। C is a consonant so a child. Woman जो कि शुरू होता है डब्ल्यू से। W is a consonant so a woman. The का यूज किसी भी स्पेसिफिक एंड पर्टिकुलर नाउन के आगे लगता है, सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन के साथ लगता है एंड जब किसी नाउन को सेकेंड टाइम बताया जाता है तब भी दा लगाया जाता है। For example the sun. Sun मतलब सूरज जो कि सिंगुलर है और पूरी दुनिया में भी एक ही है, यानी स्पेसिफिक है, इसीलिए इसके आगे दा लगेगा। The moon. Moon means चांद। अगेन मून भी सिंगुलर है और पूरी दुनिया में एक ही है, यानी स्पेसिफिक है, इसीलिए इसके आगे भी द लगेगा। The moon. The Taj Mahal. Taj Mahal भी सिंगुलर है और स्पेसिफिक भी है, इसीलिए इसके आगे भी द लगेगा।
The dogs. यहाँ बहुत सारे डॉग्स की बात हो रही है एंड जब भी कोई नाउन प्लूरल होता है तो उसके आगे द लगाया जाता है। The kids. Kids मतलब बच्चे। यहाँ भी प्लूरल की बात हो रही है तो द लगेगा, यानी the kids. The books. Books मतलब किताबें। अगेन ये भी प्लूरल है तो इसके आगे भी द लगेगा।